ये यूनिवर्स चल कैसे रहा है। तो जो भी मेरे शब्दों को सीरियसली सुनेगा, समझ, मैं ये नहीं कह रही मैं सुपर ज्ञानी हूँ, मेरे में हो सकता है जीरो परसेंट ज्ञान भी ना हो, पर मुझे इतना पता है कि मेरे पास भगवान ने जितना भी ज्ञान दिया है मैं उसको ईमानदारी के साथ शेयर करना पसंद करती हूँ। सिर्फ मैं जो भी चीजें आपको बताऊंगी वो अनफिल्टर्ड होंगी, उस पर कोई भी कुछ भी चीज ऐसी नहीं है अगर मैं कुछ शेयर कर रही हूँ तो उसमें कुछ रह गया, कुछ हाइड कर लिया मैंने, कभी भी ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे कोई ऐसी चीज तो लाऊंगी नहीं जो मैंने आज तक खुद तो ट्राई करी नहीं और उसके ऊपर मैं लेक्चर दे रही हूँ। तो आप मान के चलो अगर मैं आपको कोई चीज बता रही हूँ तो मैं बहुत झटके खा खा के उसको अप्लाई करके तब आपके सामने रिजल्ट्स मेरे पास हैं, तब आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। सौ बात की एक बात, अगर आप अपनी लाइफ में अपनी रियलिटी को बदलना चाहते हो, रियलिटी मतलब जो आपकी असलियत है आज की डेट में, अगर आप उसको बदलना चाहते हो तो आपको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। अगर आप देखते हो किसी को कि भाई इसके अंदर तो दिमाग भी नहीं है ना, ये दिखने में ऐसा ना वैसा, फिर भी अरबपति हो रहा है, करोड़पति हो रहा है, लोग इसके पीछे घूम रहे हैं, उसने अपनी पर्सनैलिटी को बनाने में काम किया है। दूर से सबको देख के सब कुछ बहुत बढ़िया लगता है, आपको भी लगता होगा मैडम तो दो घंटे पढ़ाती हैं और शानदार पैसे कमा रही हैं और ये कर रही हैं। अब ये नहीं पता आपको मैडम ने कितनी घिसाई भी करी होगी पीछे। तो आज उसमें से एक प्रोसेस मैं शेयर करूंगी, जो छोटे छोटे प्रोसेस हैं जो टाइम को देखते हुए शेयर हो सकते हैं, है ना। तो उसमें से एक सबसे स्ट्रॉन्ग जो प्रोसेस है वो है मंथली डिक्लेरेशन। यहाँ पे बहुत लोग, इनफैक्ट पचानवे परसेंट लोग मेरी उम्र से काफी बड़े हैं एज में, ठीक है। तो आप एज को कंसीडर मत कीजिए। आ, कई बार क्योंकि काफी लोग मुझे जानते हैं, काफी लोग थोड़ा कम जानते होंगे, कई बार ऐसा थोड़ा ईगो आ जाता है बीच में कि ये हमें क्या बताएंगी। इतना जरूर है कि मैंने अपनी लाइफ में जो भी रिजल्ट्स लिए हैं इस उम्र पे, वो मैं चीजें आपको शेयर कर रही हूँ और आप उसको अप्लाई करोगे तो थाउजेंड परसेंट आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। जैसे जैसे भगवान मुझे गाइड करते जाए मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। तो इसके लिए एक डेडिकेटेड अलग से डायरी कॉपी रखना और साफ सुथरी होनी चाहिए, कटी फिटी पुरानी पेज फाड़ रहे हो उसमें से या इस टाइप की चीजें नहीं होनी चाहिए। जैसे आप अपनी चीजों से प्यार करते हो, साफ सुथरा नीट एंड क्लीन इज्जत के साथ रखते हो, वैसे ही इसी डायरी को रखना। ये डिक्लेरेशन हम कैसे करते हैं, आप सबको एक डायरी लिखनी है। डायरी लिखते वक्त आपको ये सोचना है कि अभी आज की डेट तीस अप्रैल है, ध्यान से सुनना, अज्यूम करना है आपको कि आज तीस अप्रैल है। अब आपको क्या लिखना है, तीस अप्रैल समझ के आपको डायरी लिखनी है एक, मतलब दो, आपको लिखना है कि आपका जो ये लास्ट के तीस दिन गए हैं, एक अप्रैल से लेके तीस अप्रैल तक के दिन जो गए हैं बिल्कुल आपके हिसाब से गए हैं जैसा आप चाहते थे। अब कोई नई चीज सिखा रही हूँ तो उसको नई चीज को एब्जॉर्ब करने के लिए रेडी भी तो रहो, जैसा बता रही हूँ वैसा फॉलो करो, ठीक है।
तो आपको अज्यूम करना है कि आज तीस अप्रैल है, एक महीना लगभग तीस दिन का होता है, तीस इकतीस दिन का होता है। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम इस फीलिंग में हैं इस वक्त कि भाई मेरा जो आज तीस अप्रैल है, मैंने जैसा प्लान किया था अपना अप्रैल बिल्कुल वैसा ही गया है मेरा अप्रैल। अज्यूम करना है, अज्यूम बड़े बड़े अक्षरों में लिख लो, अज्यूम करना है। मजा आने लग जाएगा आपको लाइफ में ना, ऐसा लगेगा बस अब तो हमारी मुट्ठी में आ गया सारा सब कुछ। ठीक है कि जैसा मैंने प्लान किया था कि मेरा अप्रैल वैसा जाए, बिल्कुल वैसा ही गया। ये लाइन लिख लो सब, thank you thank you thank you universe. जिसको भी thank you करना है उसको thank you करके लिख दो कि thank you universe, मेरा अप्रैल एकदम वैसा ही गया है जैसा मैंने सोचा था। हम लोग ना बहुत लालची हैं, हम अननेसेसरी एक भी thank you नहीं बोलेंगे जब तक हमारा कोई सौ काम ना कर दे। Thank you मुंह से निकलेगा नहीं, दर्द होता है अंदर से thank you बोलने में, लालची बहुत है ना, है ना। तो thank you तभी बोलते हैं हम जब सामने वाले से हमारा बहुत काम बन गया हो, तब दिल से thank you आता है। कोई दस बार आपके काम करेगा तब जाके एक बार निकलेगा thank you. बहुत ही कम लोग होंगे जो ज्यादा thank you बोल देंगे। ठीक है, तो हम यूनिवर्स को thank you क्यों बोल रहे हैं? कॉमन सेंस की बात है। जब हमने बोला है कि भैया हमारा अप्रैल बिल्कुल वैसा ही गया जैसा हम चाहते थे, तो इसलिए हम thank you कर रहे हैं तुम्हें। Thank you भगवान जी, thank you universe, जैसा मैंने सोचा था बिल्कुल आपने वैसा ही काम करवा दिया मेरा अप्रैल में। Thank you thank you thank you. आपके माइंड में ना अभी प्रोग्रामिंग में थोड़ा सा समय लगेगा, धीरे धीरे जब आप इन एक्टिविटीज को करोगे ना, आपका सबकॉन्शियस माइंड जो पुरानी प्रोग्रामिंग है उससे नई प्रोग्रामिंग में स्विच करा रही हूं मैं। अब आप सारे ढल चुके हो, पचास पचास साल के आसपास के हो चुके हो, अगर एवरेज एज निकालूं तो पचास साल में तो बहुत तगड़ी प्रोग्रामिंग हो चुकी है। अब मैं एक ही घंटे में तो आपकी प्रोग्रामिंग के तार नहीं बदल सकती, इसलिए छोटी छोटी चीजें लिखो उसमें, ताकि आपका माइंड बिलीव करे। सारा काम बिलीव करने का है। तो ये पूरा जो यूनिवर्स चल रहा है बिलीव पे चल रहा है, ट्रस्ट पे चल रहा है, यकीन। डॉक्टर पे यकीन होता है तो वो लाइलाज बीमारी भी सही हो जाती है। अगर आप पचास हजार कमा रहे हो तो आप लाख रुपए लिख सकते हो, क्योंकि आपके सबकॉन्शियस के लिए वो फिजिबल है कि अच्छा पचास कमा रही हूं मैं तो मैं सौ कमा सकती हूँ। अगर अगर किसी को कहीं घूमने जाना है, ट्रैवल करना है, तो thank you universe, इस महीने मेरा जो घूमने का प्लान था मैं अच्छे से वो फुलफिल हो गया, I am very happy and grateful. भी परेशानी आ रही है उसमें वो सॉल्व होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप जिस जिन चीजों से परेशान हो, टॉप टेन चीजें ऐसी पकड़ लो जिनसे आप परेशान हो, उसी को ही पॉजिटिव करके लिखना है आपको। आपको बता दिया है मैंने कि मैजिक का रास्ता क्या है, फॉलो आपको ही करना है। एक भी नेगेटिव वर्ड आपके किसी भी लेटर में नहीं होना चाहिए, ठीक है। I hope यहाँ तक सबको क्लियर है और सब कर लेंगे। आज ये काम आज ही करना है।